Hello everyone, welcome back to Adda247 Regulatory Bodies and SO channel with me Gaurav Singh Bhadoria, your reasoning educator. तो रिसेंटली NABARD Grade A का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है एंड आप लोगों ने एकदम फुल फोर्स में तैयारी भी शुरू कर दी है because बहुत ज़्यादा तीन चार महीने आपके पास बचे ही नहीं है, अगले मंथ आपका एग्जामिनेशन है। आप जिन्होंने देखिए पहले तैयारी स्टार्ट कर दी थी, क्योंकि आप में से काफ़ी लोग पूछते थे कि सर नोटिफिकेशन कब आएगा कब आएगा, तो हम आपको यही चीज़ बोलते थे कि आपको वेट करने की रिक्वायरमेंट है ही नहीं। आपने टारगेट बना लिया, आपको एग्जामिनेशन क्रैक करना है, तो आप उसकी तैयारी उसी मोमेंट से शुरू कर देते हैं। बट फिर भी काफ़ी वेट कर रहे थे, कुछ लोगों ने तैयारी शुरू कर दी थी। तो तैयारी को लेके ये सेशन आपके लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाएगा because आप में से जो भी लोग फ्रेशर्स हैं, जो फर्स्ट टाइम अपीयर हो रहे हैं, ठीक है, परफेक्टली फाइन है। हर चीज़ जो आप एक्सपीरियंस करेंगे will be for the very first time. आप तैयारी करेंगे, मॉक टेस्ट देंगे, फिर एग्जामिनेशन देंगे, तो हो सकता है आप मतलब आपका फर्स्ट टाइम ही होगा, आप एग्जामिनेशन में देंगे तो थोड़ी सी चीज़ें आपको वहाँ पे परेशान कर सकती हैं, क्योंकि एक होता है कि आप आइडियल सिचुएशन लेके चलते हैं और एक वहाँ पे जाके आपको फिर फेमिलियरिटी आपके साथ होती है कि अच्छा ये क्वेश्चन नहीं पढ़ा था, थोड़ा थोड़ा सा याद है, इस पर ज़्यादा फोकस करना था, अपनी गलतियाँ आपको पता चलती हैं। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सबके साथ ऐसा हो, बहुत लोगों का फर्स्ट अटैम्प्ट में क्लियर भी हो जाता है। वो प्योरली डिपेंड करता है आपने आ, किस लेवल के मॉक टेस्ट दिए, कितना सीरियसली मॉक टेस्ट का एनालिसिस भी किया है। तो इस सेशन में आ, हम क्या डिस्कस करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपने पिछले साल यानी कि 2022 के एग्जामिनेशन में जिन लोगों ने दिया था या फिर बाद में एनालिसिस देखा था, वहाँ पे जो आपने गलतियाँ की थी, कुल मिला के आपको जो लास्ट ईयर आपने mistakes की हैं वो आपको यहाँ पे रिपीट नहीं करनी है। गलतियाँ देखिए हम सबसे होती हैं, कभी कभी आप वेटेज उस टॉपिक को, सब्जेक्ट को दे देते हैं जिसमें आप ज़्यादा कंफर्टेबल होते हैं कि आपको अच्छा लग रहा है पढ़ने में, समझ में आ रहा है, लेकिन उसकी weightage examination point of view से उतनी होती नहीं है। तो एकदम एग्जाम स्पेसिफिक पढ़ना, वही चीज़ें पढ़ना जिनकी टॉप प्रायोरिटी है, टॉप चांसेस हैं कि वो आपसे पूछा जाएगा, ज़रूरी हो जाता है। तो कुछ गलतियां जो आपने पिछले एग्जामिनेशन में की हों, एंड अगर आपने वो एग्जामिनेशन नहीं भी दिया है, आप फ्रेशर हैं, तो भी आप इन चीज़ों को अपने रूटीन में लाएंगे कि ये ये चीज़ें आपको नहीं करनी है, सो that आपको ये ऐसा नहीं है कि मतलब फर्स्ट टाइम आपको क्लियर होगा ही नहीं, सेकंड में देखेंगे नहीं, फर्स्ट भी आपका हो सकता है, बहुत लोगों का होता है। That purely depends on your level of preparation. Session को स्टार्ट करते हैं। पहली चीज़ जो आप लोग करते हैं that is improper time management. Time manage करना देखिए बहुत ज़रूरी है। आपने अपने सीनियर से, अपने पेरेंट्स से, जो आपके बड़े बुजुर्ग हैं आपके घर में, आपने सुना होगा उनसे कहते हुए कि टाइम एक बार जो चला जाता है वापस नहीं आता। टाइम बहुत ज़्यादा प्रीशियस चीज़ है, हर इंसान के पास उतना ही लिमिटेड अमाउंट ऑफ टाइम है। अब आप उस टाइम को कितने परफेक्शन के साथ यूज़ करते हैं अपने गोल की टूवर्ड्स, वो डिपेंड करता है। और वही एक डिफरेंशिएटिंग फैक्टर होता है कि तैयारी तो देखिए सब लोग करते हैं, लेकिन सबका सिलेक्शन नहीं होता। सिलेक्शन उन्हीं का होता है जो अपने प्रॉपर मैनेजमेंट के साथ, प्रॉपर टाइम टेबल के साथ एक अपने गोल को अचीव करने में अपना पूरा टाइम लगाते हैं। तो आप अब देखिए इसमें दो चीज़ें एक और इंक्लूड हो जाती हैं कि ये डिपेंड करेगा कि आपके पास टाइम है कितना। हो सकता है आप वर्किंग एक्सपायरेंट हो, आप ऑलरेडी कहीं पे वर्किंग हो, या फिर आप हो सकता है आप फुल टाइम प्रिपरेशन कर रहे हो। तो इसको हम डिटेल में नहीं करेंगे, इस पर डिटेल एक सेशन में ऑलरेडी कर चुका हूँ कि वर्किंग एक्सपायरेंट्स के लिए क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। तो हम बस शॉर्ट में इसको थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। डिपेंड करता है आपका अभी प्रोफाइल क्या है। अगर आप वर्किंग है तो जाहिर सी बात है आपके पास कम समय बचा होगा, एंड यहाँ पे उम्मीद आपसे ये की जा रही है कि आपने नोटिफिकेशन का वेट नहीं किया होगा, ऑलरेडी आपकी कहीं ना कहीं तैयारी अच्छी खासी 70-80% तक हो चुकी होगी। जो आपके फुल टाइम प्रिपरेशन है, उम्मीद तो इनसे भी यही है कि इन्होंने ऑलरेडी तैयारी शुरू कर दी हो, लेकिन जब टाइम बहुत ज़्यादा होता है तो उसको हम अच्छे से यूज़ नहीं करते, because हमें हमेशा ये होता है कि यार बहुत टाइम पड़ा है, पूरा दिन पड़ा है अभी तो पढ़ लेंगे, दिन के चार घंटे छः घंटे ही तो पढ़ने, आज सुबह चलो लेट उठ जाते हैं कोई दिक्कत नहीं है, मॉर्निंग में खेलने चले गए, किसी दोस्त के साथ मिलने चले गए, ठीक है शाम को कवर कर लेंगे। तो ज़्यादा टाइम होना भी थोड़ा सा एक नुकसानदायक कई बार हो जाता है, because हमें फिर उसकी वैल्यू समझ में नहीं आती। उस टाइम की वैल्यू आप इनसे पूछना, ये जो वर्किंग एक्सपायरेंट्स है ना, इनसे पूछना इनको कितनी ज़्यादा ज़रूरत होती है टाइम की। इनको हमेशा लगता होगा कि यार आज टाइम थोड़ा सा कम पड़ गया, तीन चार घंटे और होते ना, एक बढ़िया सा फुल मॉक टेस्ट लगा लेते, सॉल्यूशन भी कर लेते। तो जिसके पास जो चीज़ होती है उसकी वैल्यू नहीं होती, ये एकदम सही है। अब आप किस भी कैटेगरी में हो, जितना भी टाइम है आपको मैनेज करना है फुल्ली टूवर्ड्स your preparation. ये चीज़ हमेशा जब एग्जामिनेशन बच्चे देने जाते हैं तब उनको रियलाइज़ होता है एग्जाम देने के बाद कि यार थोड़ा सा टाइम और पढ़ लेते, थोड़ा सा टाइम और दे सकते थे ना, तो ये सब्जेक्ट मेरा स्ट्रांग हो जाता। तो वो चीज़ ना हो, वो आप मेक श्योर करें। कंपेयरिंग your self का मतलब है कभी भी जब भी आप मॉक टेस्ट दो, कभी भी दूसरे कंपेयर मत करना। आपको नहीं पता दूसरे स्टूडेंट का लेवल ऑफ प्रिपरेशन कितना है, कब से वो तैयारी कर रहा है एंड सो ऑन। आप खुद की प्रोग्रेस पे ध्यान दीजिए। अगर आपके पहले मॉक टेस्ट में सौ में से दस नंबर ही है, ठीक है, बहुत कम है मानते हैं, अगले मॉक टेस्ट में दस से या उससे कम नहीं आने चाहिए। वो आपकी हमेशा एक ग्रोथ जो है वो आपको देखनी है। दूसरे के पचास आ रहे हैं, ठीक है, आपके दस आ रहे हैं ना, अगले मॉक टेस्ट में उससे ज़्यादा ही आने चाहिए, ग्यारह बारह। अगले मॉक टेस्ट में और पढ़िए, रिवीजन करिए, अपने वीक पॉइंट्स पे काम करिए, वो चीज़ हमेशा मार्क्स आपके इंक्रीज होने चाहिए। तो एक टाइम पे जाके जिसके पचास थे, ऐसा नहीं कि उसके सौ में से एक सौ दस आने लगेंगे, उसके पचास आ रहे हैं मतलब वो ऑलरेडी सेचुरेट पढ़ाई कर चुका है, उसके उतने नंबर तक ही आते हैं। वो आपकी तरह डेली मेहनत करेगा तो पचास साठ सत्तर सौ में से एक सौ दस क्रॉस नहीं कर जाएगा, उसके उतने ही आएंगे, बट हाँ आपके ज़रूर उस लेवल तक आ जाएंगे। तो इनिशियली आपको किसी से कंपेयर नहीं करना है, खुद से कम्पीट करना है कि आपके पिछले में जो मार्क्स आए थे, इस बार जो मॉक टेस्ट आप दें उसमें उससे थोड़े से ज़्यादा ही आए। नेगेटिव मार्किंग हुई थी, इस बार थोड़ी कम नेगेटिव मार्किंग हो, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है लैक ऑफ रिवीजन। अब आपके पास टाइम ही इतना कम है, ये पॉइंट अब उनके लिए इरेलीवेंट हो जाता है जिन्होंने तैयारी अभी शुरू की है। अब आपके पास उतना ही टाइम है कि एक बार आप पढ़ तो लो। रिवीजन का मतलब क्या होता है, एक चीज़ पढ़ ली, समझ ली, याद हो गई, समझ में आ गई, आप थोड़े दिनों बाद दोबारा से उसे रिवाइज कर रहे हैं। तो ये पॉइंट आपके पास अभी वैलिड नहीं है जिन्होंने अभी तैयारी शुरू की है, लेकिन जिन्होंने तैयारी शुरू कर दी है आप प्रॉपर रिवीजन पे ध्यान दीजिए। एक बार पढ़ के समझने से कुछ नहीं होता, जब तक आप उस पर बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व नहीं करेंगे, रिवाइज नहीं करेंगे, वो चीज़ें कहीं ना कहीं आज नहीं तो कुछ दिनों के बाद आपके दिमाग से स्लिप हो जाएंगी और वो चीज़ हमें नहीं करनी है। तो रिवीजन पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। एग्ज़ाम देने के बाद बहुत सारे स्टूडेंट्स यही बोलते हैं कि यार फॉर एग्जांपल ले लेते हैं करंट अफेयर की, तो अच्छे से रिवाइज नहीं किए, थोड़े थोड़े मतलब मिले जुले जाने पहचाने से वहाँ पे सेंटेंसेस लिखे थे, लेकिन एग्जैक्टली वो कह क्या रहा था या पूछा क्या था वो हमें याद ही नहीं था। क्यों? क्योंकि रिवीजन नहीं था। पढ़ा तो था एक बार, तभी आपको वो जाना पहचाना लग रहा है, लेकिन आप याद नहीं रख पाए। क्यों? आपने अच्छे से रिवाइज नहीं किया। वैसे ही ये चीज़ आपकी सभी सब्जेक्ट्स में लागू होती है। तो पढ़ने के साथ साथ आपको टाइम टू टाइम रिवीजन पे भी उसका ध्यान देना है, तभी वो एक लॉन्गर टाइम के लिए रिटेन आप अपने माइंड में उस चीज़ को कर पाएंगे। नेक्स्ट है not sticking to one source. अब ये जो प्लानिंग के साथ काम नहीं करते, ठीक है, जिनका टाइम मैनेजमेंट उतना अच्छा नहीं है, तो वो यही करते हैं। क्या करते हैं कि इनिशियली तो चलिए ठीक है एक सोर्स से पढ़ रहे थे, जब कुछ दिन बचे हैं या एक वीक बचा है, फिर आप पैनिक करने लगते हैं कि यार अभी तो इतनी सारी चीज़ें पढ़नी है। किसी ने आपको बोल दिया कि यार यहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर लो, यहाँ के मॉक टेस्ट लगा लो, नहीं, वहाँ से क्या होगा, देखिए सबका अपना अपना एक तरीका होता है चीज़ों को प्रेजेंट करने का, चाहे वो मॉक टेस्ट हो, चाहे वो कोर्स हो, कुछ भी हो। अगर आप बार बार चेंज करेंगे तो आप हो सकता है खुद कंफ्यूज हो जाएं, because सबका समझाने का, पढ़ाने का, चीज़ों को एक्सप्लेन करने का तरीका अलग होता है। तो ये चीज़ मैं हमेशा बोलता हूँ, कोई सा भी एग्जामिनेशन हो, कोई सा भी सब्जेक्ट हो, आपको अगर किसी भी फैकल्टी की चीज़ें समझ में आने लगी हैं तो फिर आप उसे चेंज ना करें till the time of your selection, final selection, तब तक आप उसी एक फैकल्टी को फॉलो करें। हाँ, रेफरेंस के लिए, क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए कभी भी किसी के वीडियोस देख लिए, लेकिन आपको बेस हमेशा एक ही फैकल्टी का रखना है सभी आ, आपके सब्जेक्ट्स के लिए। एंड स्पेशली जब आपका एग्जामिनेशन नज़दीक है तो, तो आपको बिल्कुल ही नहीं करना। हो सकता है एक दो आपका एक दो महीने आपने पढ़ा अच्छा लगा, लेकिन तीन चार महीने बाद आपको लग रहा है कि कुछ खास सीखने को नहीं मिल रहा, एग्जाम भी आसपास नहीं है, तो आप कोई बात नहीं किसी और को रेफर कर लो, but not just before the examination, ठीक है। वो बस आपको कन्फ्यूजन आपको बढ़ेगा और कुछ नहीं होगा। एक चीज़ और जो स्टूडेंट्स हमेशा एग्जाम देने के बाद कहते हैं कि अगर थोड़े से मॉक टेस्ट और दे लेते तो थोड़ा सा अच्छा परफॉर्मेंस हो जाता। मॉक टेस्ट उतने ज़्यादा नंबर में आप लोगों ने दिए नहीं। मॉक टेस्ट क्या होते हैं, ये आपके एक प्रैक्टिस मैच ही तो है, एक आपका फाइनल मैच होना है जो आपका एग्जामिनेशन होगा, वहाँ पे वो चीज़ डिसाइड करेगी आप अगले फेज में जाएंगे, आप ऑफिसर बनेंगे, एग्जामिनेशन क्लियर करेंगे, गवर्नमेंट जॉब आपके हाथ में होगी। ये आपका बेस मजबूत करते हैं, आपको रेडी करते हैं उस एनवायरनमेंट के लिए, उस टाइम के लिए जब आप एक्चुअल एग्जामिनेशन में जाएंगे। तो you should be giving enough number of mock test before going to the actual examination. यहीं पे आप एनालिसिस करते हैं, यहाँ पे आपको पता चलता है कि किन क्वेश्चंस में आप नेगेटिव मार्किंग कर रहे हैं। अगर आप नेगेटिव मार्किंग आपकी आ रही है, इसका मतलब वो टॉपिक आपको आता है, जाना पहचाना है, तभी तो आपने इसको अटेम्प्ट किया, लेकिन वो गलत हो गया। क्यों? हो सकता है आपने कोई सिली मिस्टेक की हो, तो उस पर आपको ध्यान देना है। जो आपने क्वेश्चन छोड़ दिए, यानी कि वो आपको आते ही नहीं है, उन पे और रिवीजन की ज़रूरत है, दोबारा से राइट फ्रॉम जीरो उस टॉपिक को पढ़ो क्योंकि आपने वो छोड़ दिए।
जो जिसमें आपके पॉजिटिव मार्क्स आए, आपने मार्क्स हासिल किए, उसमें और कम टाइम कैसे लग सकता है वो भी आपको मेहनत करनी है। तो एक मॉक टेस्ट एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, जितना मॉक टेस्ट देना है उतना ही उसका एनालिसिस भी है। तो before the actual examination you should be giving a good number of mock test. ये चार से पाँच पॉइंट पाँच पॉइंट आपको अपने रूटीन में फॉलो करने हैं till your examination. Definitely you will be getting some positive results. अब बात करें देखिए अगर प्रिपरेशन की, so related to NABARD grade A आपका कोर्स ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है ग्यारह अगस्त से, आज आपकी है बारह, एक क्लास आपकी हो चुकी है, तो आज भी आप इसमें एनरोल करवा सकते हैं बाय यूजिंग कोड वाई फाइव थ्री सेवन। आप ऐप से परचेज करेंगे तो लगभग सेवेंटी एट परसेंट का आपको ऑफर मिल जाता है। एक एक कोर्स के पीछे नहीं जाना, then you have this option of bank Mahapack plus या फिर Regulatory Bodies का महापैक प्लस का मतलब हो जाता है या बैंक प्लस रेगुलेटरी एग्जामिनेशन दोनों आपके कवर हो जाते हैं। नेक्स्ट जैसे मैं आपको बता रहा था ये आपके महापैक हो गए। उसके अलावा अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं specially for RBI grade B, then officer two point O जो हमारा नया बैच ऑलरेडी लॉन्च्ड है, पंद्रह तारीख से स्टार्ट होगा। नाबार्ड का कोर्स ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है ग्यारह अगस्त से। एंड इन सब के बाद एक जो मिनिमम चीज़ है जो हर एक एक्सपायरेंट के पास होनी चाहिए, that is a good test series. तो related to NABARD grade A test series आपको दिख रही है। मिनिमम रिक्वायरमेंट इतनी है कि टेस्ट सीरीज आपको होनी चाहिए, भले ही आप प्रिपरेशन आप वाईटी से तैयारी कर रहे हैं, कहीं से भी कर रहे हो, बट टेस्ट आप खुद नहीं बना सकते, तो एक टेस्ट सीरीज जो आपकी मिनिमम रिक्वायरमेंट है। Code that you can apply is Y five three seven S. ठीक है, सो मिलते हैं अगले ऐसे ही जेनरिक सेशन में जो आपकी हेल्प करेंगे अपनी तैयारी में। Till then keep preparing, have a wonderful day, take care and goodbye.